नमस्कार दोस्तो आप देखे हैं रश्मी फ्लाइ हाय और आपके साथ मैं हूँ रश्मी अगरवाद दोस्तो आज हम जिस मुद्दे पर चर्चा करने वाले हैं उस मुद्दे पर संसत से लेकर सड़क पर हंगामा जोरदार तरीके से हो रहा है सान हमारे भाई यह वो लगातार केंद सरकार को घेरेवे हैं और वो किसलिए सिर्फ एक बिल के कारण और जो है क्रिशी बिल अधीनियम अब हम आपको बताएंगे दरसल यह पूरा मांजरा क्या है लेकिन उससे पहले आपको हम बता दे कि अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर ले ताकि आप इस रिपोर्ट को अच्छी से देख सके और मेरे आने वाली हर रिपोर्ट को आप दे जारी कि दरसल यह क्रीशी बिल है क्या जिसके कारण हमारे किसान भाईयों को सडकों पर आकर प्रदशन करना पड़ रहा है और वो भी इस कोरोना के समय में जब खत्रा सबसे ज्यादा भड़ रहा है तो आपको हम बताते हैं कि इस बार जो संसद में केंदर सरकार ने ब करके करके बताती हूं सबसे पहले हम चर्चा करेंगे पहले बिल की जिसका नाम है एसेंसियल कॉमोडिटी बिल जिसे हम हिंदी में कहते हैं आवसेक वस्तू अधिनियम भंडारन नियम अब यह क्या है इस चीज़ को समझे और क्यों किसान भाई इस बिल को लेकर नाराज है इस ध्यादेश को लेकर नाराज है इसको भी समझने की जरूरत है दरसल आपको बता दे कि यह जो बिल पास हुआ है इस बिल के तहट अब जो वैपारी है वो और किसान भाई भी अपना जो अनाज है जो पादन होता है उसको बंडारन कर सकते हैं यानि कि स्टोर कर सकते हैं पहले ऐसा नहीं हुआ करता था अब ऐसा सरकार ने लागू कर दिया कि आप इसको स्टोर करकर रख सकते हैं जो हमारी रोज मर्दा की आविसे चीज़े होती है ना एसेंसिल कॉमेडिटी इसले काई जैसे नमक तेल गे हुए हमारी एसेंसिल थींग से हम चाहें तो अब इस हमारी आविस्टिक वस्तू को बंडारन करकर रख लेते थे तब उस समय सरकार ने एक कानून लाया और इस विवस्था कर दे कि कोई भी हमारी एसेंसिल थींग्स को बंडारन नहीं कर सकता है जो कि बंडारन करने के कई सारे नुकसान है वो क्या है हम आपको बताते हैं वैपारीों को बेस देंगे या कहीं पर भी देंगे विकिन बड़े बड़े वैपारी होते हैं दे67 वह क्या करते हैं बंडारन स्टोरिज़ंड होते हैं और इससे क्या होता है जब मार्केट में उस चीज की भृमरी कमी आ जाती है क्योंकि जब यह को ठोंने के लिए ऐसे लेने के लिए तो वो कह देंगे कि हमारे पास नहीं है लेकिन जैसे मार्केट में उस चीज की कमी होती है तो क्या होता है जैसे कमी आएगी तो फिर रेट इंक्रीज हो जाते हैं चीजों की क्योंकि हमारे पास चीज कम होती है लेकिन जो स्टोर किये होते हैं वो उस वक्त इस चीज़ को लेकर नाराज है कि जो बड़े वेपारी वो तो भंधारन चलिए कर लेंगे हाला कि इसमें खराबी है लेकिन किसान भाई जो एक छोटी सी जोपर पट्टी में रहते हैं उनके पास कहां भंधारन कितने सकती है वो ज्याद़ा से जड़ा कितना कर लेंगे विपार में लिखका जरूर बताईएगा अब दुसरी तरफ हम रूख करते हैं दुसरे अधिनियम की तरफ जिसका नाम है Contract Farming यह बहुत important अधिनियम है और यह अच्छा भी है अब क्या है इस अधिनियम में Contract Farming में चलिए इसको हम विस्तार से समझते हैं दोस्तों Contract Farming का मतलब हुआ Price Before Farming यानि कि अब जो हमारे किसान भाई है वो पहले ही उत्पादन से पहले ही अपने भी जो भी उपज है यह हूँ या किसी भी चीज की जो खेती करेंगे उससे पहले ही उसके rates fix कर लेंगे वीपारी उसे मैं आपको example के संजाती नहीं जैसें कोई वी बड़े वापाई बड़ी कंपनी है जिसे किसी को अगर आलू की जरुत है जो अगर कोई chips निर्माता जो चिप्स बनाती है अगर उसे आलू की जरुत है तो जाहिसी बात है वो कोई एक दो या पचास किलो तो लेगा नहीं वो तो टनों में आलू लेगा क्योंकि उसकी चिप्स बनाने की कमपनी है तो वो क्या करेगा पहले ही एक पुरकाई गाउं को एक साथ कॉंटेक्ट कर ल आप बताए कि आप किस रेट में आलू देंगे किसान भाई बोले का भई अभी तो मार्केट में आलू के रेट 25 चल रहे हैं वह चालीस रुपए किलो में आलू के रेट मालीजे उधार्ण के तो पर तैकर लेती हैं बड़ समय आएगा कटाई का तब तो बैपारी है वो अ तो बीस रुपए किलो दस रुपए जो भी है नुकसान हो जाएगा क्योंकि उसने पहले ही कॉंट्रेक्ट फार्मिंग रेट तैकर लिए लेकिन फाइदा कब होगा अगर आलू की रेट 40 रुपए किलो जो उसने रेट तैकर उससे कम हो जाएगा लेकिन वह पारी को ज्याद कर दो जो भी एग्रिमेंट रपारियों के साथ किसानों की होगी다면 उसके लिए करने का को प्रोंग होगा कोई ऐसा नियम लाना चाहिंग जिसके लिए किसान स्क्राइइन वह संतुष्टी हो सरकार density कि इसकी बया लेकिन SDM उस लेवल पर काम नहीं कर पाएगा क्योंकि बड़े-बड़े अधिकारियों से डील करना वो SDM के उसमें आएगा नहीं तो इसको लेकर मुझे ऐसा लगता है कि सरकार को थोड़ा और स्टेडी करने की जरुरत थी और इस पर ध्यान देने की जरुरत थी हेल्स यह जो अधिनियम है काफी अच्छा है अब हम बढ़ते हैं अपने जो है तीसरे अधिनियम की तरफ जिसका नाम है किसी पादन विपार और वानिज्य अब यह अधिनियम क्या कहता है इसके बारे में समझें और अपनी राय अपने बताईएगा आप आपको बता देते ह किसान जो है अपना आनाज सिर्फ मंडी में नहीं कहीं भी ओल ऑवर इंडिया कहीं भी जाकर वो बेच सकता है बहर कहीं ही जाकर वो बेच सकता है उसके लिए पूरा मार्केट खुला है अब इसमें किसान का जो रूक है वह प्रोटेस्ट किस बात पे कर रहें वह हम बताए था मंडी में मान लीजिए कि अगर उसके एक ट्रक आलू ही हुआ तो वो मंडी में जाता है अब मंडी में जाने के बाद होता क्या है अभी चीच को समझी मंडी में जाने के बाद वहां जो है अगर रेट 10 रुपे किलो के चल रहा है तो भई जो वहाँ पे दिकारी बैठा रहेगा वो उससे कम रेट पे खरीद लेगा लेकिन सरकार ने क्या कह दिया है किसानों को कि आप इसको बाहर अपनी रेट के अकॉर्डिंग बेश सकते हैं मालेजी आलू के रेट जो है वो दिल्ली में 30 रुपे किलो है ठीक है और लेकिन वो महरास्टर में 40 रुपे किलो है तो किसान जो है वहाँ पर जाकर महरास्टर में जाकर जादा रेट में बेश सकता है अब इसमें आपको मैं बता दू गौर करने वाले बात क्या है कि अभी भी आपको बता देती हूँ एक सरकार की संस्था है NSSO जिसे हम इंगलिश में कहते हैं National Sample Survey Office ये जो है संस्था सरकार की है और ये बेरोजगारी और किसान की Annual Income का डाटा देती है अब ये NSSO सो ने कहा है कि 6 प्रतिशत किसान ही ध्यान से सुनिएगा मंडी में अनाज बेशते हैं और MSP का फायदा लेते हैं बाकि जो 94 प्रतिशत है वो इधर उधर पहले से ही अनाज बेच रहे हैं अब आप सोचिए जब पहले से ये चीज़ हो रहा तो ये अधिनियम लाने का मतलब इस अधिनियम लाने से ये हो गया है किसानों को एक सहुलιएत ये हो गई है कि अब वो ऑन- unanimously भी ट्रेडर्स के जरिये अपना अनाज बेच सकते हैं दिल कर सकते हैं ये एक सहुलियोथ अब मंडी में वो अनाच बेच सकता है लेकिन मंडी में बेचेगा विवाद यहां पर खड़ा होता है मंडी में अगर बेचेगा तो टैक्स लगेगा अगर बहार कहीं बेचेगा तो टैक्स नहीं लगेगा अब किसान भाईयों का यही कहना है कि जब अगर हम मंडी में बेशते हैं तो टैक्स लगता बाहर बेशते हैं तो टैक्स नहीं लगता ऐसा क्यों समानता होनी चाहिए अब दूसरी बात जो विवाद का पॉइंट वो है MSP को लेकर किसान भाईयों को कहना है कि जो सरकार है वो MSP खत्म कर देगी MSP देगी नहीं तो मेरा यहाँ पे कुछ पॉइंट है पहले ही NSSO रिपोर्ट जारी किये उसके एकॉर्डिंग बहुत ही कम किसान भाई जो 6 परतिशत के एकॉर्डिंग है वो MSP का फायदा लेते हैं नहीं लेते हैं इसके पीछे भी वज़य है क्यों नहीं लिपाते हैं वो भी मैं आपको बताने वाली हो लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ तो उस समय जो हमारे किसान भाई है उसकी उनकी स्थिती बहुत खराब थी तो वो क्या करते थे सावकारों से कर्ज लेते थे और कर्ज जब लेते थे तो जो खेती करते थे तो उपज होती थी तो सावकार क्या करते थे वो सारी किसारी उपज ले लेते थे तो किसान भाईयों के पास कुछ बच्चता नहीं था तो उस वक्त सरकार ने एक नियम लेके आये जिसका नाम था APMC जिसे हम कहते हैं Agriculture, Produce, Market, Community यानि कि हिंदी में इसे मंडी नाम से जाना जाता है तो किसान क्या करता है असानी से मंडी में जाता है और वहां पे बैठे वे होते हैं वैपारी जिसे हम बिचौलिया कहते हैं और अर्थी भी कहते हैं उनसे डिलिंग करता है क्योंकि इनके पास बड़ बड़े गुदाम होते हैं और वो किसान भाईयों से कम रेट में लेके और जो वैपारी आते हैं उनको ज्यादा रेट में वो अनाज बेज देते हैं इस तरीके से काम होता है अब विवात का का रहन है कि बिचौलिये कह रहे हैं कि अब हमारा क्या होगा हमारे जो ज़ो ट्रेज है उनका क्या होगा क्योंकि मंडी में टैक्स वाली वह दे दिए कि अगर मंडी बेचेंगे तो टैक्स लगेगा तो जाहिर सी बात है कोई किसान मंडी में जन्दी से बेचना नहीं चाहेगा तो वही किसानों को लग रहा है कि सरकार उनके MSP खतम कर देगी इस पर सरकार का तर्क सब वैसे के ही वैसे रहेगा अब आपको बताएं यहीं समझदा ज़रूरी है कि विवाज जिस चीज को लेकर हो रहा है क्या मिनिमम सपोर्ट प्राइस जिसे हिंदी में न्यूंतन समर्थन मुल्य कहते हैं अब न्यूंतन समर्थन मुल्य को जो जारी करता है वो है क्रिसी आयोग जिसे इंगलिस में CACP कहते हैं जो की FCI के अंदर काम करता है यह प्रक्रिया पुरी तरह इस तरह किसे चलती है कि MSP जो है आपको मैंने जो सेकेंड अधिनियम बताया था वो ता कॉंट्रेक्ट फार्मिंग MSP प्लस कॉंट्रेक्ट फार्मिंग का जो प्वासेज आलमस्ट सिमिलर है कैसे समझिए MSP कैसे काम करता है करते कि किसानों को कह देती है कि अगर आलू के चाहिए माली जिए कोई फशल है उसके रड़ा 10 रुपय है गहुं के 10 रुपय किल्व है तो सरकार किसान से shadow रुपय ए 20 रुपय के में उसे खर लेती है और जब उपज होते है तो सठकार खऱएद लेती है लेकिन अगर rate भर जाते हैं कलको open market में सोला की जगा अगर 20 हो जाते हैं तो सरकार उस बड़े वे rate में भी खरीद लेती है MSP में ये फाइदा होता है लेकिन contract farming में जो अब है उसमें क्या फाइदा हुआ जो आपने rate decide कर ली है वेपारी सिर्फ वही rate होंगे ना कम ना ज्यादा तो ये difference दोनों में होता है अब MSP में दिक्कत क्या आती है MSP होने के बाद भी SSO की report के अनुसाद 6 प्रतिश्यत किशारी इसका फाइदा उठा पाते है कैसे जो MSP है MSP जो मैंने आपको बताया जो कि PAC के अंदर कम करता है जो deine कि maksy Value का मैं मेंसप्र को जाते है अब जब किसान उनके पास जाते है तो पर अपने अनाज़ा को बेचने के लिए विवस्थ हो जाता है और जैसे मनडी में ऐस अनाज़ा को बेचने वैसे ही FCA के अधिकारी मंडी में जाते हैं और बिचोलियों से ज्यादा दाम में यानि किसाने 10 रुपए किलो अनाज बेचा है तो FCA के अधिकारी मंडी से 15 रुपए किलो अनाज ख़रिद लेंगे और वो FCA के गुरामों में ले आएंगे अब यहां पर क्या होता सरकारी ख पॉकेट के पैसे लेके वो घर को निकल गया अब सोचिक किसान जो दिन राद इतनी मेहनत करके फसल उगाता है उसको भी इतना फायदा नहीं हो रहा जितना उन अधिकारियों को बैठे-बैठे हो जा रहा है तो अब चीजों को समझना इसी तरीके से है कि कितने भी अधिनिय दो जो में कॉंटेक्ट फार्मिंग के बार में बताया मैंने वो काफी अच्छा है उस पर थोड़ा सा जो मैंने बताया कि अगर कोई दिक्कत आ जाए तो कंप्लेन के लिए कोट के रास्ते खोले जाए ना कि सिर्फ एक SDM तक जाए क्योंकि कोट के रास्ते कुलने से किसान कि कोशिस की है और इक्या है बिल इसकी पूरी जानकारी दी अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज से आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए का कोई भी सवाल हो तो मैं कोशिस करूँगी आपको जवाब देने का ज हैंट